जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनवरी माह के चौथे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 22 जनवरी से 28 जनवरी 2021 तक का समय कैसा रहने वाला है, इन सात दिनों में कौन से शुभ योग बन रहे हैं, क्या शुभ नक्षत्र होंगे, कौन सा ग्रह राशि परिवर्तित करेगा और उसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, सबको जानेंगे इन सात दिनों के बारे में विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, तुला राशि की बात कर रहे हैं हम 22 जनवरी से 28 जनवरी तक की, और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति अगर देखी जाए तो चंद्रमा 22 जनवरी से सुबह मेष राशि से गोचर करते हुए 28 जनवरी तक कर्क राशि तक जाएंगे, यानी चार भाव सक्रिय होंगे, मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क। इन चार भावों में चंद्रमा आपके लिए गोचर करेंगे और इन्हीं के अनुसार दिनचर्या में भी परिवर्तन होगा। अब ये जो 22 जनवरी का दिन है ये नवमी तिथि है और इस सप्ताह का जो अंतिम दिन है 28 जनवरी, ये बड़ा महत्वपूर्ण दिन है। एक तो इस दिन पौष मास की पूर्णिमा तिथि है और क्योंकि अभी कुंभ चल रहा है इस वजह से ये जो पूर्णिमा तिथि है बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, तो इस दिन का भी आप लाभ उठा सकते हैं। ऊपर से इस दिन बहुत से शुभ योग बन रहे हैं। एक तो गुरु पुष्य योग बनेगा पूरा दिन, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, अमृत सिद्धि योग बनेगा पूरा दिन, जिसकी वजह से ये दिन बड़ा ही अच्छा हो जाता है। पुष्य नक्षत्र रहेगा इस दिन। अब दो ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। 25 जनवरी बुध का राशि परिवर्तन होगा। बुध मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। आपकी राशि के स्वामी शुक्र का राशि परिवर्तन होगा और शुक्र 28 जनवरी को मकर राशि में गुरु और शनि के साथ बैठेंगे। तो ये कुछ परिवर्तन हो गए। अब इन सब का जो मिला जुला प्रभाव होगा वो किस तरह से होगा, तो देखिए, सप्ताह की शुरुआत से चंद्रमा सप्तम भाव से गोचर करते हुए चलेंगे। अब सप्तम भाव जो है वो विवाह का भाव है, साझेदारी का भाव है और यहाँ चंद्रमा का जो गोचर होगा ये आपके सभी कामों को सफलता प्रदान कराएगा। आपके जो अपने ज़रूरी काम हैं उनमें आपको अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। विदेशों से जुड़ा कोई भी सौदा आपको अनुकूल परिणाम देगा, यानी किसी भी तरह के काम से आप विदेश से जुड़े हैं तो वहाँ आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आपके काम की इस दौरान सराहना होगी। आप ऑफिस में काम करते हैं, बिजनेस में करते हैं, किसी सामाजिक संस्था से जुड़े हैं तो आपके काम को सराहा जाएगा, लोगों की नज़रों में रहेगा।
दुश्मनों पर, अपने प्रतिस्पर्धियों पर आप हावी रहेंगे। अब आप विद्यार्थी हैं तब भी अपने प्रतिस्पर्धियों पर आप हावी रहेंगे, आगे निकलेंगे उनसे, और कई स्रोतों से धन लाभ होने के भी योग बने हुए हैं। यानी कई स्रोत जो होते हैं, एक तो है जो आप जॉब करते हैं, इसके अलावा जो आपने अगर कोई छोटी-छोटी चीज़ों में ऐसे इन्वेस्ट किया है या आप कोई ऐसा साइड बिजनेस करते हैं तो वहाँ से लाभ की उम्मीदें ज़्यादा बनती दिख रही हैं। बस स्वास्थ्य का इस दिन थोड़ा ध्यान रखें, और अगर आप अल्कोहल वल्कोहल लेते हैं तो उससे आप इस दौरान बचेंगे तो अच्छा रहेगा। संतोष की भावना मन में रहेगी, आनंद की भावना मन में रहेगी। अब यहाँ जो चंद्रमा आपके आठवें भाव में गोचर कर जाएंगे, और ये जो गोचर होगा 25 जनवरी, आठवें भाव में गोचर, आठवां भाव देखिए लाभ का, हानि का, अचानक से होने वाले लाभ हानि, अनुसंधान, इन सभी का बदलाव का भाव होता है। तो यह थोड़ी सी सावधानी रखनी है, थोड़ी सी सावधानी कि आप के काम में कुछ रुकावटें आ सकती हैं, तो ऐसे में आप अपने जो बड़े हैं, वरिष्ठ हैं, उनकी सहमति से काम करें। अच्छा, किसी भी तरह के गुप्त व्यवहार या गुप्त योजना में बिल्कुल भी शामिल ना हो। अगर कोई आपको किसी ऐसी योजना में लेना चाहता है जो गुप्त हो, उसमें बिल्कुल भी शामिल ना हो, वरना आप अपने दुश्मनों को बढ़ा सकते हैं और वो आपको परेशानी दे सकते हैं। इस समय 25 जनवरी को बुध का भी राशि परिवर्तन होगा। बुध भी राशि परिवर्तन करके कुंभ राशि में आ जाएंगे, और यहाँ जो बुध का ये परिवर्तन है, बुध का जो ये गोचर है, ये आपके पंचम भाव में है और शुक्र आपके चौथे भाव में जा रहे हैं। तो बुध का जो ये गोचर, ये आपके लिए कई तरह के लाभ लेकर आएगा, खासतौर से विद्यार्थियों को लाभ देगा जो उच्च शिक्षा अर्जित कर रहे हैं। तो ये 25 जनवरी से ही आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि बुध एक ऐसा ग्रह है जो राशि परिवर्तन करते ही लाभ देना शुरू कर देता है। तेज ग्रह से तेज गति से चलने वाला ग्रह है। अब ये आपके ऊपर से नवम भाव का स्वामी भी है और द्वादश भाव का स्वामी भी है, और नवम भाव का स्वामी होने से आपका भाग्येश है, पंचम में बैठ रहा है, तो अच्छे फलों की प्राप्ति तो होगी ही। सबसे अच्छे अनुकूल रिजल्ट विद्यार्थियों को मिलेंगे। अगर आपने प्रयास किए हैं तो उनके अच्छे रिजल्ट्स मिलने की पूरी संभावना रहेगी। अगर आप सिंगल हैं तो आपके लिए अच्छा समय रहेगा। आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाएंगे, अपनी भावनाओं को अपने अपनों के सामने व्यक्त कर पाएंगे, खुलकर सामने रख पाएंगे। इससे आपको भाग्य का साथ मिलेगा और किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी उपयुक्त समय होगा। कार्यक्षेत्र में आपकी रचनात्मकता बढ़ेगी, आपकी सहज शक्ति में वृद्धि होगी। सरकारी सेवा में, सरकारी नौकरी में काम करते हैं, सरकारी नौकरी करते हैं तो बदलाव यानी स्थानांतरण को लेकर कोई अच्छा समाचार प्राप्त हो सकता है। अगर काफ़ी दिनों से आप अपने कुछ बदलाव चाह रहे थे नौकरी में तो हो सकता है। अचानक से लाभ के योग भी बनते हुए दिख रहे हैं जो कि आपको खुश कर देंगे। ऐसे योग भी आपके लिए बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ बस इस समय थोड़ा सावधानी रखनी है। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और राशि बदलकर चंद्रमा आपके नौवें भाव में आ जाएंगे। अब नौवां भाव, ये जो नवम भाव है ये भाग्य का भाव है। तो भाग्य का भाव आपके लिए आपके कार्यक्षेत्र में अच्छी प्रगति लेकर आएगा। आप मेहनत करेंगे, मेहनत का लाभ मिलेगा। ये रिजल्ट आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। थोड़ा काम को, ज़्यादा काम को लेकर तनाव ज़रूर हो सकता है, तो आप बीच-बीच में आप आराम करते रहें, बाकी आप अपनी मेहनत का लाभ ज़रूर पाएंगे इस दौरान। अब चंद्रमा दसवें भाव में आ जाएंगे, यानी कि कर्क राशि में आ जाएंगे। अब कर्क राशि में चंद्रमा का गोचर बड़े सकारात्मक परिणाम लेकर आया है। ऊपर से यहाँ जो है बड़े अच्छे योग भी बन रहे हैं। पुष्य नक्षत्र है, सर्वार्थ सिद्धि योग है, अमृत सिद्धि योग है, रवि योग है और पुष्य नक्षत्र भी है, साथ में पूर्णिमा तिथि भी है। तो ये तो आपके काम में कई गुना प्रभाव डालने वाला होगा, सकारात्मक प्रभाव डालने वाला। आपके सीनियर्स, आपके बॉस आपके काम की सराहना करेंगे, लाभ भी होगा, नौकरी में पदोन्नति का योग भी है। आपके काम करने से आपके जीवन में सुधार आएगा। अपने व्यवसाय में कुछ विविधता लेकर आ सकते हैं आप। जो लोग नया काम शुरू करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। आपके मित्र, आपके परिवार के लोग विशेष रूप से आपके लिए सहायक साबित होंगे इस दौरान। और ये 28 जनवरी जो गुरुवार के दिन पूर्णिमा का दिन है, एक तो ये स्नान करने के लिए, दान करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और पौष मास की जो अमावस्या तिथि होती है वो तो बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। और इस बार तो प्रयागराज में कुंभ चल रहा है, तो ये बहुत अच्छा दिन है अपने सभी जो काम है उनको पूरा करने के लिए। भगवान सूर्य नारायण को समर्पित होता है ये पौष का महीना। पूर्णिमा तिथि चंद्रमा को समर्पित की जाती है और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने का एक दिन होता है। तो माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करें आप, व्रत करते हैं तो बहुत अच्छा है। और सूर्य पूजा भी ज़रूर करें, पूरे दिन भगवान का स्मरण करते रहें ताकि आपको रिजल्ट आपका मिल सके। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।